जो मैं हमेशा बोलता हूँ, नेरा बात को समझने का कोशिश करो। जब मैं थांसा बोलता हूँ, मैं क्यूं थांसा बोलता हूँ? आज हम लोग 90% से 30% हो गया हैं और आज भी अगर हमारा थांसा नहीं रहा तो आने वाला 5-6 साल में हम लोग 25%, 20%, 15% हम लोग खतमी हो जाएगा इसी के लिए मैं हमेशा क्या बोल रहा हूँ? कि आप लोग, हम लोग का प्रॉब्लम क्या है? हम लोग का प्रॉब्लम, तीप्रासा का प्रॉब्लम ये है कि हम लोग को बाटनी के लिए बहुत आसानी से हम लोग को बाट सकता है कोई भी कोई धरम के नाम में बाटता है, Christian, Hindu, Buddhist कोई जाती के नाम में कि हम बुरू है, हम देबर्मा है, हम त्रिपुरा है, हम कॉलोई है हम जमत्या है, हम मुच्चोई है, हम रूपिनी है, हम रांग खॉलदार लॉंग है ऐसा करके हम लोग को डिवाइड किया जाता है मैं क्या बोल रहा हूँ? कि अगर आज हम लोग 30% है और आज भी हम लोग एक नहीं हुआ, थानसा नहीं हुआ तो आने वाला जेनरेशन को क्या हम लोग देंगे? मैं पॉलिटिक्स को देखकर बात नहीं कर रहा हूँ मैं देख रहा हूँ कि हम लोग को थानसा तोरने के पीछे कौन है? कोई तिपरासा है? नहीं लेकिन हमारा ही तिपरासा को लीडर को थोड़ा सा लालज देला के हमारा थानसा तोरने का बहुत कोशिश किया जाता है मैं आप सबसे अपील करता हूँ एक साल बाकी है अगर एक साल आपने थानसा रखा तो हमारा नेक्स जेनरेशन को कुछ मिलेगा अगर हम लोग एक साल भी एक नहीं रहा तो हम आपको बोल रहा है कि आने वाले जमाने में आने वाले दिन में ना रहेगा तिपरासा ना रहेगा दौपा आप सोचो नेक्स जेनरेशन के बारे सोचो यूद के बारे सोचो हम लोग का भवश्य के बारे सोचो मैं अपील करता हूँ पॉलिटिशन बनके नहीं अपील करता हूँ मुबाकरा बनके अपील करता हूँ मैंने अपने बारे कभी नहीं सोचा है मैंने दौफा के बारे सोचा है और अगर आप लोग भी मेरे बोले हुए रास्ते में चलेंगे, तो हमको कुछ मिलेगा, फिर से मैं बोल रहा हूँ, करप्शन, कॉंट्रैक्ट, पोस्ट का कुछ मतलब नहीं रहता है अगर हम लोग ठांसा में एक नहीं होता है, जो हमारा कम्यूनिटी लीडर्स है, आप लो में आपको रह मुझज़ डाशिये था, हंवार साल तक सिर्व रहा, तो दो लेकिन आज के दिन हम लह लोग के उपर शाशन करने पर रहा थकत और अधर्यवनमा, परप्शण वश्तव क्योंगे, जामत्यों, आज यहादा हो गया है क्यूं मैं आपको फिर से अपील करता हूं दौफा के बारे और फ्यूचर जेनरेशन के बारे सोचो और ठांसा लाओ और एक संग होकर एक आवाज में ग्रेटर थी प्रलैन का बारे सोचो अगर अपना राज्य होगा तो हमको कुछ मिलेगा वरना हम लोग आज जो 30% है आने वाले 5-6 साल में 20-15% हो जाएंगे बैलाइन हम बारे